Hello everyone, hi this is Vikas, स्वागत करता हूं आपका मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे कि Yamuna Authority में बन रही पहली फिनटेक सिटी के बारे में। आप सभी को मालूम है कि फिनटेक सिटी आज भारत का भविष्य है, यानी कि आने वाले टाइम में अगर सबसे ज्यादा जरूरत हमें है तो वह फाइनेंशियल एंड टेक्नोलॉजी में दक्ष होना, क्योंकि हर कोई देश उसी पर आधारित है, फिनटेक प्लस डेटा। तो जिस भी कंट्री के पास सबसे ज्यादा डेटा होगा, सबसे ज्यादा फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी होगी, वही आज के समय में सबसे ज्यादा अग्रणी की भूमिका निभाएगा। साथियों, Yamuna Authority लगातार ऐसे सभी सेक्टर्स पर काम कर रही है और ऐसे सारे इंडस्ट्रियल क्लस्टर पर वर्क कर रही है ताकि लोगों को रोजगार के लिए इस उत्तर प्रदेश से बाहर ना जाना पड़े। और उत्तर प्रदेश में ना सिर्फ उत्तर प्रदेश के युवा ही रोजगार होंगे, बाहर से जितने भी जो अदर स्टेट्स हैं उनके लोग भी, उनके युवा भी यहाँ पर रोजगार पा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर इंडस्ट्री का एक ऐसा माहौल बनाया जा रहा है पूरे प्रदेश में। अगर मैं बात करूं यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर की उत्तर प्रदेश की, तो पूरे प्रदेश यूपी का, यूपी जो है अपना भारत का पहला ऐसा प्रदेश है जिसके पास सबसे ज्यादा एयरपोर्ट है। तो दोस्तों, और यहाँ पर जो आपका नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, यह तो एशिया का नंबर वन एयरपोर्ट है, क्योंकि दोस्तों यहाँ आसपास डोमेस्टिक, कार्गो, इंडस्ट्रियल और सारी ऐसी चीजें यहाँ पर लाई जा रही हैं कि व्यक्ति के जीवन को सुगम बनाने के लिए जो जो वस्तु चीजें, जो जो रोजगार परक चीजें चाहिए वो आपको यहाँ मिलेंगी। दोस्तों Yamuna Authority के sector 13 यानी कि sector 13 में फिनटेक सिटी बनाई जाएगी। फिनटेक सिटी की डीपीआर पर काम चल रहा है। पूर्व में भी न्यूज आई है कि फिनटेक सिटी में क्या-क्या चीजें होंगी। आप सभी को मालूम है कि फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी में आपके जितने भी हमारे पेमेंट गेटवे होते हैं, जितनी हमारी ई पेमेंट्स होती हैं, हमारे फाइनेंशियल होते हैं, हमारे ब्लॉकचेन है और शेयर मार्केट है, तो जितने भी जो फंड्स होते हैं, जो भी आर एन डी होती है इनके ऊपर, उन सभी को अंडर वन रूफ, मतलब एक ऐसे स्थान पर करना जहां पर व्यक्ति की पहुंच आसानी से हो और एक ऐसा माहौल तैयार करना कि उसे कहीं भी जाने की जरूरत ना हो। दोस्तों Yamuna Authority में निवेश करने का मतलब सिर्फ ये नहीं कि आप एक लैंड परचेज कर रहे हैं। yeida में निवेश करने का मतलब है कि आप अपना फ्यूचर देख रहे हैं, आप अपना फ्यूचर को सिक्योर कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों यमुना फ्यूचर है। और फ्यूचर किस किस आधार पर हम कह रहे हैं कि जहां व्यक्ति, देखो हम कोई भी घर लेते हैं, अगर आपने कभी भी कोई मकान परचेज किया हो अपने रहने के लिए या अपने निवेश के लिए, तो आप क्या देखते हैं कि आसपास कनेक्टिविटी कैसी है, सड़कें अच्छी हों। सबसे पहली सुविधा ये देखते हैं हम कि सड़कें चौड़ी हों, अगर चीजें रो हैं, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ आने वाली चीजें हैं क्या, अपकमिंग क्या चीजें, मेट्रो आ रही है, और टैक्सी आ रही है, यहाँ पर और क्या क्या चीजें, फिल्म सिटी आपके पास है, स्पोर्ट्स सिटी है नहीं है, स्कूल आपके पास है या नहीं, कॉलेज आपके पास है, और सबसे बड़ी बात एयरपोर्ट से आप कितनी दूरी पर है। मतलब ये सब ट्रांसपोर्टेशन के साधन हमारे जीवन को आगे बढ़ाते हैं। यही चीजें एक व्यक्ति को चाहिए होती है जब भी वो किसी लैंड पे, किसी भी जगह पे इन्वेस्ट करता है। क्यों? क्योंकि हम लोग इन्वेस्टमेंट सिर्फ अपने लिए नहीं करते हैं। हमारा कितना काम, अगर आप ऑफिस वर्किंग है तो आप सुबह आठ नौ दस बजे काम पे जाते हैं, शाम को सात आठ बजे अपने काम से लौटते हैं, उसके बाद अपने फैमिली के साथ थोड़ा बहुत टाइम दिया, तब जाके आप अपने उस घर को, अपनी प्रॉपर्टी के, अपने आसपास के सराउंडिंग एनवायरमेंट को आप फील कर पाते हैं, है ना। अगर छुट्टी का दिन है तो काम बहुत सारे होते हैं। अगर आपको बिजनेसमैन है तो आपको अपने बिजनेस की मीटिंग से भी फुर्सत नहीं है।
एक बड़े बिजनेसमैन का ये कोर्स है कि मैं जब भी जहां जाता हूं महंगे से महंगा, उस सिटी का सबसे महंगा होटल बुक करता हूं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि मैं उस होटल में सिर्फ चेक इन करता हूं, अपना सामान रखता हूं, देन मीटिंग के लिए मैं चला जाता हूं। तो यानी कि वो उस, उस चीज को भी आ, उसका एंजॉय नहीं कर पा रहा है जिसके लिए उसने पे किया है। तो हम लोग जो निवेश करते हैं ना, एट द एंड सारांश यही है कि हम लोग निवेश करते हैं अपने भविष्य को लेकर, अपने बच्चों को लेकर, अपनी फैमिली की सिक्योरिटी को लेकर। तो क्यों ना ऐसी जगह निवेश किया जाए जहां आप, आपके बच्चे, आपका भविष्य सिक्योर रहे। साथियों, अभी हम लोग मैप में समझेंगे कि फिनटेक सिटी आ कहाँ आ रही है, किस सेक्टर्स में, या आप उस सेक्टर्स के आजू बाजू सेक्टर्स के दो चार किलोमीटर के दायरे में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कितनी सुविधाएं वहां पे होंगी। चलिए चलते हैं हम अपने मैप की तरफ, मैप में एक बार समझ लें। तो अब हमारे सामने है मास्टर प्लान 2041 और इसमें हम लोग समझेंगे कि जो फिनटेक सिटी आ रही है वो एग्जैक्ट है किधर, मतलब किस लोकेशन पे, कैसे हम लोग जाने। तो आप सभी लोग जानते हैं कि आप इन सेक्टर से भली भांति परिचित है, sector 18, sector 18 और सेक्टर 20, इसके बारे में सभी लोग जानते हैं। मतलब Yamuna Authority पर अगर कोई सेक्टर्स है और जिसमें सेल परचेज हो रही है, जहां पर डेवलपमेंट है, वो है आपका sector 18 20। ये जितना भी येलो इस पार्ट आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये सारा येलो इस पार्ट आपका रेजिडेंशियल है। कुछ इसमें मिक्स लैंड यूज है, कुछ मतलब आपके जैसे मिर्जापुर, ये यहाँ पर किसान कोटा के प्लॉट्स हैं। ये जो रेड कलर देख रहे हैं ये डिनोट करता है आपका कमर्शियल को, यहाँ पर कमर्शियल है। अब हम लोग आते हैं कि भाई सेक्टर 13 है कहाँ, जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो दोस्तों देखो, ये मैं थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ, आप ये ये समझिए, ये है आपका yamuna expressway प्रॉपर। ये इधर जीरो पॉइंट से शुरू हो रहा है और इधर आगरा की तरफ जा रहा है। अब ये आपके प्रॉपर sector 28, sector 33, 32, ये सब इंडस्ट्री है जहां पर इंडस्ट्री आज की डेट में चल रही है। यहाँ एक कट है जिसको हम बोलते हैं फलेदा कट, तो इसमें इंडस्ट्रियां रनिंग में है, जैसे बीकानेर फूड वाला है, प्रिया गोल्ड है, उसके बाद एवरी डेनेशन है, और भी यहाँ पर फ्लैक्टेड फैक्ट्री है, यहाँ पर डेटा, डेटा जो है आपका डेटा सेंटर है, मेडिकल डिवाइस पार्क है। अब आते हैं आपके जो एग्जैक्ट जो फिनटेक सिटी बना रही है, है सेक्टर 13 फिनटेक सिटी, और इस 13 ये है आपका सेक्टर 20, मतलब 20 के बाद में सिर्फ आपका ये सेक्टर 15 बी और 15 सी है, जिससे लगती हुई है आपकी फिनटेक सिटी, जो कि आपके उत्तर प्रदेश का भविष्य होगी और कह सकते हैं कि पूरे समूचे हमारे जो भारत है उसके लिए भी एक मील का पत्थर साबित होगी। 15 16 आप सभी लोग जानते हैं कि अभी अब जो स्कीम आई थी लेटेस्ट, वो आपका सेक्टर 16 में आई थी और सेक्टर 17 में आई थी। तो ये रेजिडेंशियल है और इसके बाद 15 भी रेजिडेंशियल है। आई होप की जो नई स्कीम आएगी, जिसके बारे में सभी लोग वेट कर रहे थे कि रेजिडेंशियल स्कीम कहाँ आएगी, तो वो आपका सेक्टर 5 में अभी तक हम लोग उम्मीद कर रहे हैं, अथॉरिटी का भी यही कहना है। बाकी सारी चीजें क्लियर तभी होंगी जब स्कीम आ जाएगी। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, अगर आप यहाँ इन्वेस्टमेंट कर जा, करते हैं सराउंडिंग रीजन में, तो आप एक अच्छे टाइम में निवेश कर रहे हैं। अगर आपको चाहिए कि भैया कोई अच्छा ऑप्शन हमें बताओ, क्योंकि हमारे पास लेकर 60 मीटर से 4000 मीटर तक का रेजिडेंशियल साइज है, उसी के साथ अपने पास इंडस्ट्रीज भी है, अपने पास किसान कोटा के छोटे प्लॉट्स भी हैं। हम लोग ग्रेटर नोएडा और Yamuna Authority में डील करते हैं। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, स्क्रीन पर मेरे नंबर मेंशन है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, इवन मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे सारे सोशल मीडिया लिंक वहाँ पे मैंने डाले हुए हैं, आप उनमें से किसी भी लिंक पर जाकर मुझे कॉल, मेरे को मैसेज कर सकते हैं, मुझे वहां पर पिन कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।